दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे polymath coin poly coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में। करंटली कॉइन 19 सेंट से ऊपर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छे खासे डाउन ट्रेंड के अंदर, एक अच्छे खासे डिप के अंदर वापस से इसकी प्राइस हमें देखने को मिल रही है और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी वापस से इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो लोग इस कॉइन को बाई करना चाहते हैं, जो लोग इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं, उनके लिए बात करें कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बनाए रख सकते हैं। ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है 100 रुपीज़ का BTC as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके पर रेफरल 100 रुपीज़ का BTC earn कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। करंटली कॉइन 0.197 पर ट्रेड कर रहा, कल से अभी तक ऑलमोस्ट 2% का पंप इस कॉइन के अंदर देखने को मिला है। लोवेस्ट प्राइस की बात करें तो 18.7 देखने को मिली है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है, अभी करंटली थोड़ा मूवमेंट इसकी प्राइस में हमें देखने को मिल रहा है। डेली का चार्ट ओपन करते हैं तो एक अच्छा करेक्शन को इस कॉइन के अंदर देखने को मिला है। प्रीवियसली इसने 15 सेंट वाला बॉटम बनाया था और वहाँ से अभी करंटली ये कॉइन 20% ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छे एरिया पर ये कॉइन है और भी नीचे हमें इसकी प्राइस देखने को मिल गई थी। 18 सेंट वाला एरिया इसने टच किया था और अभी करंटली इसको 19 सेंट वाला सपोर्ट एरिया जिससे ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। इससे पहले भी ऑलमोस्ट इसने 19 सेंट वाला अपने सपोर्ट एरिया इसको होल्ड किया था और 2-3 बार यहाँ से मूवमेंट्स में देखने को मिला। इससे पहले इसने 26 वाला एरिया टच किया था, यानी कि ऑलमोस्ट एक 70 से लेकर 90% की रिकवरी इस कॉइन के अंदर हमें देखने को मिली थी। फिर मार्केट को फॉलो करते हुए इसमें हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिला। अच्छे एरिया पर ये कॉइन करंटली ट्रेड कर रहा है। अगर ये 20 सेंट से नीचे भी हमें मिल रहा है तो एक अच्छे एरिया पर ये कॉइन हमें मिल रहा है और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी वापस से निकल के आ रही है। तो जो लोग इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करेंगे। फर्स्टली आप अगर इस कॉइन में को बाय करना चाहते हैं तो 0.195 पर अगर ये कॉइन मिल जाता है, हालांकि ये हमें 19 से भी नीचे मिल जाता है, लेकिन एक स्टेबिलिटी ज़रूरी है और एक एरिया है जिस पर यहाँ पर ये अगर 2-3 दिन स्टेबिलिटी मेंटेन करता है उसके बाद एंट्री अच्छी एंट्री रहती नहीं, तो हम एंट्री लेते हैं उसके बाद वापस डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है। ऐसा नहीं कि यहाँ से डाउन ट्रेंड देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर चांसेस कम हो जाते हैं क्योंकि जो एरिया इसने प्रीवियसली होल्ड किया था वहीं पर आकर इसकी प्राइस ने एक स्टेबिलिटी मेंटेन की और वापस से यहीं से हमें थोड़ा सा मूवमेंट देखने को मिला है। तो यहाँ से जैसे ही एक अच्छी रिकवरी होगी तो अच्छे एरिया पर ये कॉइन आपको देखने को मिल जाएगा। तो 0.195 पर अगर ये कॉइन आपको मिल जाता है तो आपको 70% पार्ट से इस कॉइन में एंट्री लेनी है। फर्स्ट एंट्री आपको लेनी है 70% पार्ट से 0.195 पर। उसके बाद अगर और भी इस कॉइन के अंदर करेक्शन देखने को मिलता है और जैसा कि इसने 18 सेंट वाला एरिया ट्राई किया था तो अगर ये 18 सेंट वाला एरिया वापस ट्राई करता है, ये वाला जो वीक है ये थोड़ा सा डेंजर वीक है और यहाँ पर मंथली क्लोजिंग भी आज होनी है, तो इस वीक में आपको संभल कर ट्रेडिंग करनी है, प्रॉपर आपको रोड मैप तैयार करना है कि किस टाइप से आपको एंट्री वगैरह लेनी है, सारी चीज़ें आपको बहुत ध्यान से करनी है। तो सेकंड एंट्री आपको 18 सेंट पर लेनी है, 30% पार्ट से 70-30 के रेशो में आपको एंट्री लेनी है। एक अच्छी खासी सेफ एंट्री रहेगी, जो प्रीवियस लो था उससे थोड़ा सा ऊपर आपको एंट्री मिल रही है। अब यहाँ से जैसे ही ब्रेकआउट होगा, एक अच्छा मूवमेंट होगा, तो फर्स्ट नॉर्मली ये 24 से लेकर 26 सेंट को नॉर्मली ट्राई कर लेगा ऊपर की तरफ। इसको 23 सेंट वाला एरिया रेजिस्टेंस जोन है, उसके बाद 28 सेंट वाला एरिया नेक्स्ट रेजिस्टेंस जोन है। तो 23 वाले एरिया को इसने होल्ड किया था प्रीवियसली और इससे ऊपर स्टेबिलिटी मेंटेन की थी, लेकिन फिर डाउन ट्रेंड देखने को मिला। तो आपके लिए फर्स्ट टारगेट रहेगा 24 से लेकर 25 सेंट वाला एरिया, जहां पर आपको 60% पार्ट सेल आउट करना है। ये आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा। उसके बाद अगर और भी मूवमेंट होता है नेक्स्ट डे में या फिर उसके एक दो दिन बाद या उसी दिन भी अगर मूवमेंट होता है, तो सेकंड टारगेट रहेगा आपका 28 सेंट वाला एरिया, जहां पर आपको बाकी 40% पार्ट सेल आउट करना है। जो लोग ऐसा ट्रेडर एंट्री लेंगे उनके लिए टारगेट रहेगा ये 24, 25, 25 और 28 सेंट, ये दो पार्ट में आपको सेल आउट करना है 60-40 के रेशो में। शॉर्ट टर्म में जो लोग ट्रेड कर रहे हैं उनके लिए टारगेट रहेगा 35 सेंट। यहाँ पर 28 सेंट के बाद इसको नेक्स्ट 35 सेंट वाला रेजिस्टेंस जोन है, तो 35 सेंट आपके लिए टारगेट रहेगा शॉर्ट टर्म वालों के लिए। और लॉन्ग टर्म में अगर आप इस कॉइन को होल्ड करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको इसकी प्राइस, अगर आपका 1 ईयर का पर्सपेक्टिव है तो 1 ईयर के अंदर आपको ये कॉइन 1.2 से लेके 1.4 USDT पर ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा, अगर मार्केट में एक अच्छी रिकवरी होती है, एक अच्छा मूवमेंट होता है तो। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे हैं, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस टाइप के वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में हमारे social media accounts Instagram, Telegram, Twitter के लिंक हैं, उनको भी आप ज़रूर फॉलो कर लें ताकि इस टाइप के रेगुलर अपडेट्स आपको वहाँ पर भी मिलते रहें।